गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बढ़िया। फ्रेंड आज लेंगे ये वाले वीडियो में सम नंबर टेन। पूरा फाइनल अकाउंट है, पी एंड एल अकाउंट और यानी P and L statement and balance sheet, दोनों स्टेटमेंट बनाने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स ट्रायल बैलेंस प्रोवाइडेड है पार्थ लिमिटेड का thirty first March two thousand seventeen का। वन बाय वन रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सेल्स है तो सीधी बात है पी एंड एल में ऊपर की साइड पे आएगा, ये तो ऑपरेशनल इनकम है। ठीक है, एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंडिचर सीधा ही डायरेक्ट हेड के साथ ही दे दिया है one lakh ninety five thousand, यानी एक्सपेंडिचर पे लिखेंगे उसको। इन्वेंटरीज फ्रेंड, इन्वेंटरीज फ्रेंड इसका मतलब ये हुआ स्टॉक। इन्वेंटरीज का मतलब क्या होता है फ्रेंड? स्टॉक। तो फ्रेंड कहाँ लिखेंगे इन्वेंटरी स्टॉक? स्टॉक यानी करंट एसेट्स, सीधी बात है, करंट एसेट्स में लिख लेंगे, यानी एसेट साइड। फाइनेंशियल कॉस्ट ये भी एक्सपेंडिचर में फ्रेंड हेडिंग के साथ ही दे दिया है। Security premium friend, friend security premium one type of reserve है। Security premium one type of reserve, तो सीधी बात है कि रिजर्व एंड सरप्लस में डाल देंगे सिक्योरिटी प्रीमियम को। फ्रेंड फिक्स एसेट्स टेंजिबल है तो सीधी बात है कि नॉन करंट एसेट ऊपर की साइड पे फिक्स एसेट्स में, वो भी टेंजिबल। ठीक है, trade payables friend, trade payables का मतलब हुआ वन टाइप का क्रेडिटर, यानी करंट लाइबिलिटीज़ में चले जाएंगे फ्रेंड्स। इक्विटी एंड लाइबिलिटीज़ में जो हमारे थ्री पार्ट होते हैं, ठीक है, उसमें लास्ट वाली current liabilities. Equity share capital friend, equity and liabilities में ऊपर की साइड पे शेयर होल्डर फंड में चले जाएंगे। ट्रेड रिसीवेबल्स फ्रेंड, डेटर्स हो गए हमारे, ठीक है, how much sixty thousand friend, तो ये हमारी करंट एसेट्स हो गई फ्रेंड। ट्रेड रिसीवेबल हमारे क्या हो जाएंगे friend, current assets. Other income, सीधी बात है सेल्स के नीचे ही डाल देंगे पी एंड एल में। ठीक है, हेडिंग वही का वही रहेगा, अदर इनकम ही रहेगी, यहाँ पे तो लिखा हुआ ही है other income. Long term borrowings friend, long term borrowings सीधी बात है non current liabilities. Cash and bank friend, current assets. Depreciation expenditure हो गए फ्रेंड, हेडिंग के साथ ही जाएंगे। Cost of goods sold friend, cost of goods sold friend expenditure और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट यानी नॉन करंट एसेट्स में चले जाएंगे। नॉन करंट इन्वेस्टमेंट कहाँ चले जाएंगे फ्रेंड्स, नॉन करंट एसेट्स में।
ठीक है फ्रेंड्स, अब क्या करेंगे, सबसे पहले फ्रेंड पी एंड एल को क्लोज करेंगे। तो फ्रेंड जैसे ही आप पी एंड एल अकाउंट को क्लोज करोगे, ध्यान से सुनिएगा फ्रेंड, आपकी इनकम यानी टोटल रिसिप्ट, उपज, सीधी बात है, इनकम आपकी दोनों को मिला के friend eleven thousand sorry eleven lakh fifty five thousand. इसमें से फ्रेंड एक्सपेंडिचर माइनस कर देंगे, जो हमारे देर आर फोर एक्सपेंडिचर रहेंगे, cost of goods sold, employee benefit expenditure, financial cost and depreciation. तो फ्रेंड हमारे एक्सपेंडिचर का टोटल आएगा eight lakh fifty five thousand, यानी इलेवन फिफ्टी फाइव में से एट फिफ्टी फाइव माइनस कर देंगे तो फ्रेंड पीबीटी हमारा आ जाएगा three lakh rupees. Friend tax का इन्फॉर्मेशन नहीं है तो यही हमारा पीबीटी पैट हो जाएगा, कोई डिस्कशन तो इसमें है ही नहीं, there is no confusion. Tax का तो है ही नहीं तो टैक्स तो माइनस होगा ही नहीं। डन। तो फ्रेंड ये हमारा पी एंड एल कंप्लीट हो गया। अब ले लेते हैं फ्रेंड बैलेंस शीट। सीधी बात है, ये जो थ्री लाख रुपीज़ है ना, तो फ्रेंड ये हमारे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट यानी current years profit P and L account, उसको ट्रांसफ़र कर देंगे I am reserve and surplus में। ठीक है, जो हमारी सिक्योरिटीज़ पड़ी हो यानी सिक्योरिटीज़ प्रीमियम पड़ा हुआ है, ठीक है, तो फ्रेंड वहाँ पे ट्रांसफ़र कर देंगे। अब ले लेते हैं friend balance sheet. Balance sheet में सबसे पहले equity and liabilities. Equity and liabilities में सबसे पहले फ्रेंड शेयर होल्डर्स फंड, उसका टोटल आएगा फ्रेंड शेयर कैपिटल और रिजर्व एंड सरप्लस, उसमें दो security premium and P and L दोनों को मिला के eleven lakh ten thousand friend. Second one is non current liabilities, long term borrowings, उसमें आएंगे five twenty five. Third one is current liabilities, current pay payables, ठीक है, उसमें नाइन्टी थाउजेंड। तो friend equity and liability side का टोटल आ जाएगा seventeen lakh twenty five thousand friend. Asset side ले लेते हैं फ्रेंड।
एसेट साइड में friend there are two types of non current assets and current assets. Non current assets में दोनों आ जाएंगे फ्रेंड, फिक्स एसेट्स जो हमारी ट्वेल्व लाख रुपीज़ है टेंजिबल, और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट दोनों को मिला के फ्रेंड फोर्टीन लाख टेन थाउजेंड। और करंट एसेट्स में हमारे इन्वेंटरीज, ट्रेड रिसीवेबल, कैश वो three lakh fifteen thousand friend. तो फ्रेंड वही टोटल आ जाएंगे seventeen lakh twenty five thousand friend. Clear है? तो ये दोनों साइड का बैलेंस का टोटल इक्वल हो जाएगा फ्रेंड। तो फ्रेंड ये वाले वीडियो में इतना ही। Have a good day friend. ये लास्ट सम था एक्सरसाइज का वो भी, तो ये वाला चैप्टर हम यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। Have a good day.